नमस्कार, मैं SUMANSHRI, स्वागत आप सभी का Education चैनल में। आज हम बात करेंगे पुरस्कारों की। पुरस्कार वर्ष 2017 और 18 के कौन-कौन से पुरस्कार हैं, किन लेखकों को दिए गए हैं, किस कृति के लिए दिए गए, दिए गए हैं, इस बारे में हम बात करेंगे। मैं video को शुरू करूँ इससे पहले आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। इससे संबंधित जो पहले पुरस्कारों से संबंधित video अपलोड किया था वो आप सभी को बहुत पसंद आया, इसके लिए बिल्कुल आपने समय निकाला और कमेंट्स के माध्यम से आपने जो भी प्रतिक्रिया दी बहुत काबिल तारीफ़ है। आपने अपने इस बिल्कुल बिजी जीवन से थोड़ा सा समय निकाल कर आपने इस चैनल पर विजिट किया, वीडियोस को देखा, लाइक किया, इसके लिए तो मैं आज शुरुआत कर रही हूँ पुरस्कारों की वर्ष 2017 और 18 के। पहला पुरस्कार, पहला प्रश्न मैं पढ़ने जा रही हूँ, वर्ष 2017 का 31वां मूर्तिदेवी पुरस्कार। बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है ये पुरस्कार है, जैसे मूर्ति देवी है, बिहारी है, सरस्वती है, व्यास है, ये जो पुरस्कार है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट रखते हैं। एग्जामिनेशंस, कंपटीशंस, एग्जाम्स में ये जो प्रश्न है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये इनके आने की पूरी पूरी संभावना रहती है। तो मैं यहाँ पर बात कर रहे हैं हम 31वां मूर्तिदेवी पुरस्कार है वर्ष 2017 का, किसे दिया गया है? तो ये बंगाली कवि हैं जॉय घोष। जॉय घोष को ये पुरस्कार दिया गया है। कौन सा? 31वां मूर्तिदेवी पुरस्कार। उनके कौन से काव्य संग्रह के लिए उन्हें ये पुरस्कार मिला है? तो वो जो काव्य संग्रह है उसका नाम है दू दोंडो फोवारा मात्रो, इसलिए इन्हें ये पुरस्कार दिया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप जरूर इसे याद रखें। अगला जो प्रश्न है वो है वर्ष 2017 का अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार। वर्ष 2017 का अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार दिया गया है। उनका नाम है मोहम्मद अल जोड़ी, सीरिया से के हैं ये। और इन्हें ये पुरस्कार क्यों दिया गया है? क्योंकि इन्होंने लेबनान के जो शरणार्थी शिविर में अपने परिवार के साथ मिलकर के एक स्कूल खोला, वहां पर उन बच्चों के लिए उन्होंने शिक्षा उपलब्ध करवाई और इसके लिए इन्हें अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार कौन से वर्ष का है? वर्ष 2017 की बात हो रही है। किसे दिया गया है? सीरिया के हैं मोहम्मद अल जोड़ी, उन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। अगला जो पुरस्कार है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से संबंधित है। Doctor V Shantaram life time achievement award 2018 किसे दिया गया है? तो ये जो पुरस्कार है Shantaram life time achievement award Shyam Benegal साहब को ये दिया गया है। अब आप पूछेंगे कि साहब ये पुरस्कार इन्हें क्यों दिया गया है? तो फीचर और डॉक्यूमेंट्री फिल्मों के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए इन्हें ये पुरस्कार दिया गया है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ज़रूर आप इसे याद रखें। अगला जो प्रश्न है वो है कि किस फिल्म ने 71वें बाफ्टा अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है?
इकहत्तर में बाफ्टा अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किस फिल्म को मिला है, किस फिल्म ने यह पुरस्कार जीता है? तो उस फिल्म का नाम है three billboards outside Ebbing Missouri. एक बार मैं फिर से बोल देती हूँ, इस फिल्म का नाम है three billboards outside Ebbing Missouri. इसके लेखक, निर्माता और निर्देशक हैं मार्टिन मैकडोनाग। ये इसके जो हैं निर्माता हैं, निर्देशक भी हैं और लेखक भी रहे हैं। ये इनका नाम है। अगला जो प्रश्न है बहुत ही इम्पोर्टेंट है और मिसाइल मैन अब्दुल कलाम साहब को कौन नहीं जानता, भारत के राष्ट्रपति रहे हैं और वैज्ञानिक हैं और इनके नाम पर एक पुरस्कार है दिया गया है। वो पुरस्कार किसे दिया गया है वो देखते हैं। इनका नाम पहले मैं इसका बता देती हूँ कौन सा पुरस्कार है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम विश्व शांति पुरस्कार इनके नाम से ही शुरू किया गया है। तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम विश्व शांति पुरस्कार दिया गया है। ये जो दिया गया है पुरस्कार वो ब्रह्म कुमारी प्रजापति संस्थान की प्रमुख हैं दादी जानकी। दादी जानकी को कौन नहीं जानता, बहुत बड़ा इनकी संस्था है जो माउंट आबू में चलती है, सिरोही में। और दादी जो जानकी हैं वो स्वच्छ भारत मिशन के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। बहुत अच्छा प्रश्न है। अगला जो प्रश्न है वो है ऑस्कर से। नब्बेवें ऑस्कर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी रही? अभी तक तो हम सब इकहत्तर में बाफ्टा अवार्ड्स की बात कर रहे थे, अब बात कर रहे हैं हम नब्बेवें ऑस्कर पुरस्कारों में भी, वो भी सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी रही? तो उस फिल्म का नाम है द शेप ऑफ वाटर। इस फिल्म का नाम क्या है? जो जिसने नब्बेवें ऑस्कर पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है या कौन सी सर्वश्रेष्ठ फिल्म रही, तो उस फिल्म का नाम है द शेप ऑफ वाटर. इसके निर्देशक हैं गुइलरेमो डेल टोरो। याद रखें, निर्माता से संबंधित या सर्वश्रेष्ठ फिल्म से संबंधित प्रश्न बनते हैं और पूछ लिए जाते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2017 का 27वॉ G.D बिड़ला पुरस्कार दिया गया है। वर्ष 2017 का 27वॉ G.D बिड़ला पुरस्कार दिया गया है। तो ये ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जिन्हें ये पुरस्कार दिया गया है? तो उनका नाम है राजन शंकर नारायण। अब इन्हें ये G.D बिड़ला पुरस्कार क्यों दिया गया, किस किसके लिए दिया गया? तो यह पुरस्कार उन्हें संरचनात्मक जीव विज्ञान के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान हेतु ये पुरस्कार इन्हें दिया गया है। अगला जो प्रश्न है वो है वर्ष 2017 का उनचासवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। वर्ष 2017 का उनचासवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया है। तो ये जो पुरस्कार दिया गया है वो विनोद खन्ना साहब को दिया गया है और इन्हें ये पुरस्कार जो दिया है वो उनके मरणोपरांत दिया है। और ये पुरस्कार प्राप्त करने वाले विनोद खन्ना साहब दूसरे व्यक्ति हैं, क्योंकि पहले व्यक्ति हैं जिन्हें मरणोपरांत ये पुरस्कार दिया गया था वो है पृथ्वीराज कपूर। तो ऐसे दूसरे व्यक्ति का नाम अगर पूछा जाए कि वर्ष 2017 का उनचासवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार मरणोपरांत दिया गया है तो विनोद खन्ना साहब हैं। अगर वो पूछ ले कि ऐसे पहले व्यक्ति जिन्हें मरणोपरांत ये पुरस्कार प्राप्त हुआ था दादा साहब फाल्के पुरस्कार, तो उनका नाम आएगा पृथ्वीराज कपूर। आगे जो डिटेल है वो मैंने लिख दी है, आप आराम से इसको धीरे धीरे देखते रहें। अगला जो प्रश्न है वो प्रश्न आता है सरस्वती सम्मान से। वर्ष 2018 का 27वां सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया है। उन लेखक का नाम है सितांशु यशचंद्र, गुजरात के प्रमुख कवि हैं ये, अनुवादक हैं, नाटककार भी हैं। और सिद्धांशु यशचंद्र हैं, इन्हें 27वां सरस्वती सम्मान मिला है वर्ष 2018 का। कौन सी इनका जो काव्य संग्रह है, कविता है, तो इनका कविता संग्रह है बखार। बखार के लिए इन्हें 27वां सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया है वर्ष 2018 का। अब अगले प्रश्न की बात करते हैं। वर्ष 2017 का 27वां बिहारी पुरस्कार। मैंने आपको पहले भी बताया था, जैसे बिहारी है, सरस्वती है, व्यास सम्मान है, ये पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी ना किसी Exam में इससे संबंधित प्रश्न आपको ज़रूर मिलेंगे और उस वक्त आप मुझसे ज़रूर याद करेंगे कि ये पुरस्कार जब हमने वीडियोस में पढ़े थे तो बिल्कुल हमें कंठस्थ ये याद हो जाएंगे आपको, और उस वक्त आप ज़रूर इस चैनल को याद करेंगे। तो मैं बात कर रही हूँ यहाँ पर बिहारी पुरस्कार की। वर्ष 2017 का 27वां बिहारी पुरस्कार किसे दिया गया है? ये जो पुरस्कार है वो विजय वर्मा को दिया गया है। लेखक और लोककला मर्मज्ञ हैं। बिहारी पुरस्कार जो है राजस्थान के ही किसी हिंदी अथवा राजस्थानी भाषा के लेखक को दिया जाता है। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं हम। बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये भी। वर्ष 2018 का मास्टर दीनानाथ मंगेशकर स्मृति पुरस्कार दिया गया है। वर्ष 2018 का मास्टर दीनानाथ मंगेशकर स्मृति पुरस्कार ये दिया गया है। सरोदवादक हैं उस्ताद अमजद अली खान साहब, इन्हें ये पुरस्कार दिया गया है।
अगला जो पुरस्कार है वो भी बहुत अच्छा और प्रतिष्ठित पुरस्कार है। वर्ष 2017 का पुलित्जर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो जो पुलित्जर पुरस्कार है यह पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है और वर्ष 2017 का पुलित्जर पुरस्कार दिया गया है the New York times को। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मान लीजिए आपसे ये पूछ लिया जाए कि जो पुलित्जर पुरस्कार है वो किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है, तो पत्रकारिता के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। और वर्ष 2017 का पुलित्जर पुरस्कार प्रदान किया गया है तो किसे? The New York times. अखबार है ये, प्रतिष्ठित अखबार है और प्रतिष्ठित ही पुरस्कार है, सर्वश्रेष्ठ। अब हम बात कर रहे हैं वर्ष 2018 का मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार किसे दिया गया है। थोड़ा सा देखें आप कि वर्ष 2018 का मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार किसे दिया गया है। ये पोलिश लेखिका है ओल्गा तोकार्चुक को। अगला जो प्रश्न है वो मेरे जहन में था और मैंने ऐसा प्रश्न अभी तक तो नहीं देखा है और मैं चाहती हूँ कि ये प्रश्न मैं आप सभी के साथ साझा करूँ। ये प्रश्न है कि के के बिरला फाउंडेशन की ओर से कितने पुरस्कार दिए जाते हैं। देखिए, मैंने अभी तक तो ऐसा कुछ प्रश्न देखा नहीं है कि इससे संबंधित कोई ऐसा प्रश्न पूछा गया हो, लेकिन मेरे दिमाग में ये बात थी कि मैं इस प्रश्न को बनाऊं और आप तक इसको पहुंचाऊं। हो सकता है आपको ये पसंद आए और हो सकता है आपको ये पसंद नहीं भी आए, लेकिन फिर भी मैं आपके सामने ये प्रश्न रख रही हूँ कि रख दिया मैंने, रख नहीं रही हूँ, रख दिया है। और मेरा ये प्रश्न है कि के के बिरला फाउंडेशन की ओर से कितने पुरस्कार दिए जाते हैं। जैसे कि व्यास सम्मान, ये के के बिरला फाउंडेशन की ओर से दिया जाता है, सरस्वती सम्मान है, बिहारी पुरस्कार है, G.D बिड़ला पुरस्कार है। तो ये जो पुरस्कार हैं ये के के बिरला फाउंडेशन की ओर से ही दिए जाते हैं। जैसे कि व्यास, व्यास सम्मान जो है वो प्रतिवर्ष 10 वर्ष की अवधि के दौरान जैसे हिंदी भाषा की साहित्यिक कृतियों के लिए दिया गया है। वर्ष 2017 का 27वां ममता कालिया को उनके उपन्यास दुखम सुखम के लिए मिला। इसी तरह से जैसे सरस्वती सम्मान है ये भी के के बिरला फाउंडेशन की ओर से ही दिया जाता है। 8वीं अनुसूची में दर्ज भाषाओं को में जो प्रकाशित उत्कृष्ट साहित्यिक कृतियों को दिया जाता है। जैसे कि वर्ष 2018 का 27वां जो सरस्वती सम्मान था वो सितांशु यशचंद्र को मिला था, उनका कविता संग्रह जो मैंने अभी बताया वखार के लिए दिया गया है। इसी तरह से बिहारी है, अभी मैंने बताया वर्ष 2017 का 27वां विजय वर्मा साहब को दिया गया है। तो जो बिहारी पुरस्कार है वो भी राजस्थान के किसी भी लेखक के उत्कृष्ट, चाहे वो हिंदी हो चाहे वो राजस्थानी कृति हो, उनके लिए ही दिया जाता है। अब बात करते हैं G D Birla. G D Birla पुरस्कार ये भी के के बिरला फाउंडेशन की ओर से ही दिया जाता है ये पुरस्कार भी।
यह जो पुरस्कार था वो वैज्ञानिक अनुसंधान में योगदान के लिए उन युवा वैज्ञानिकों को दिया जाता है जो भारत में रहकर के अपनी थीसिस को पूरा करते हैं। तो ये जो पुरस्कार था G.D बिड़ला पुरस्कार, ये भी के के बिड़ला फाउंडेशन की ओर से ही दिया जाता है। तो मैंने जब इन पुरस्कारों को जब मैं पढ़ रही थी, रीड कर रही थी, और तो मेरे जहन में एक बात आई कि ऐसा कोई प्रश्न बना तो नहीं है, लेकिन एक जानकारी के लिए, एक सामान्य जानकारी के लिए मैं बताऊं आपको, ताकि आपकी आ, मतलब आप इसे और अच्छा हो सके और अच्छा प्रश्न बन सकता है, और इसी वजह से मैंने ये आपके सामने प्रश्न रखा। हो सकता है आपको पसंद आए और हो सकता है आप मेरी आलोचना भी कर दें इसके लिए। तो ये मेरे जहन में था और ये प्रश्न मैंने आपके सामने रख दिया। अब हम बात करते हैं अगले प्रश्न पर। अगला जो प्रश्न है वो है पैंसठवें फिल्म पुरस्कारों से संबंधित है। पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया है। बात हम कर रहे हैं पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की, तो इसमें जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो पुरस्कार दिया गया था वो श्रीदेवी को दिया गया है। फिल्म थी इनकी लास्ट मोम, और इनको ये पुरस्कार इनके देहांत के बाद मिला है। ठीक है, तो इस बात का आप विशेष ध्यान रखें कि जो श्रीदेवी को मोम फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो पुरस्कार मिला है वो इनकी डेथ के बाद मिला है। तो श्रीदेवी को ये पुरस्कार मिला है पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में। अगला जो प्रश्न है वो भी इसी से संबंधित है। पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार। अब तक तो हम अभिनेत्री की बात कर रहे थे, लेकिन अब यहाँ प्रश्न ये है कि पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है, वो फिल्म कौन सी है? उस फिल्म का नाम है विलेज रॉक स्टार, असमिया फिल्म है और इसकी जो निर्देशक है वो है रीमा दास। अगला प्रश्न अगला प्रश्न है वो भी इसी राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों से संबंधित ही है। प्रश्न यह है कि पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों से ही है कि सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का पुरस्कार किस फिल्म को दिया गया, यानी कि पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म जो अवार्ड थे उनमें सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का पुरस्कार जो था वो किस फिल्म को दिया गया। उस फिल्म का नाम था न्यूटन। न्यूटन फिल्म को पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म जो पुरस्कार थे उनमें सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का पुरस्कार दिया गया। और यह न्यूटन जो थी वो ऑस्कर के लिए भी गई थी, लेकिन पहले ही दौर से ये फिल्म जो थी बाहर हो गई थी और इसलिए ये इसमें शामिल नहीं हो पाई। मैंने इसमें करीब करीब जितने भी आपके इम्पोर्टेंट प्रश्न थे पुरस्कारों से संबंधित, अचीवमेंट से संबंधित है, या जो मुझे अच्छे लगे वो प्रश्न जो बनते हैं जिनके आने की पूरी पूरी संभावना रहती है, उनको मैंने इसमें शामिल किया है। आप मुझे ज़रूर बताएं कमेंट्स करके कि आपको ये प्रश्न कैसे लगे, कितने अच्छे लगे और आपको याद करने में कितना मज़ा आया। और अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ आप ज़रूर ज़रूर शेयर करें और बिल्कुल कमेंट्स के माध्यम से आप ये बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद वीडियो देखने का आप सभी का।